नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में इस महीने से शुरू होगी हजारों पदों पर नियुक्ति। राज्य सरकार एक बार फिर नए सिरे से नियुक्ति प्रक्रियाओं में तेजी ला रही है। इस माह Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग तथा Jharkhand लोक सेवा आयोग के माध्यमों से हजारों पदों के लिए नियुक्ति प्रक्रिया शुरू होगी। इसमें से कई पदों के लिए सूचनाएं पहले ही जारी की जा चुकी है, तो कई नए विज्ञापन भी आने वाले हैं। कई पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया बुधवार 5 अप्रैल से शुरू होगी। बता दें, राज्य के प्लस टू हाई स्कूलों में स्नातकोत्तर प्रशिक्षित शिक्षकों के इकतीस सौ इक्कीस पदों पर नियुक्ति होगी। इसमें अट्ठाईस सौ पचपन नियमित तथा दो सौ छियासठ बैकलॉग पद शामिल हैं। इनमें पचहत्तर प्रतिशत पदों पर सीधी नियुक्ति होगी, जबकि पच्चीस प्रतिशत पद पर उन माध्यमिक शिक्षकों के लिए आरक्षित रहेंगे जो न्यूनतम तीन साल की सेवा दे चुके हैं। इन पदों पर नियुक्ति को लेकर आयोजित होने वाली स्नातकोत्तर प्रशिक्षित शिक्षक प्रतियोगिता परीक्षा 2023 में शामिल होने के लिए 5 अप्रैल से ऑनलाइन आवेदन भरे जाएंगे। इसकी अंतिम तिथि 4 मई निर्धारित की गई है। वहीं 6 मई तक परीक्षा शुल्क का भुगतान होगा। ऑनलाइन आवेदन भरने वाले अभ्यर्थी 10 से 12 मई तक अपने आवेदन में किसी प्रकार का संशोधन कर सकेंगे। चतरा में पांच इनामी नक्सली ढेर। चतरा जिले के सीमाई इलाके में सोमवार को भाकपा माओवादी के साथ हुई मुठभेड़ में सुरक्षा बलों को बड़ी उपलब्धि मिली है। सुरक्षा बलों ने लावालौंग इलाके में बड़ी उपलब्धि हासिल करते हुए पांच नक्सलियों को मार गिराया। सुरक्षा बलों के लिए ये मुठभेड़ इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि मुठभेड़ में मारे गए नक्सलियों की पुलिस को लंबे समय से तलाश थी। मारे गए नक्सलियों में दो नक्सली ऐसे थे जिस पर पुलिस ने 25 लाख का इनाम घोषित कर रखा था। बता दें, गौतम पासवान उर्फ सुरेश उर्फ राम प्रवेश उर्फ अरुण यह माओवादियों का स्पेशल एरिया कमेटी सदस्य था। इस पर राज्य सरकार ने 25 लाख रुपए का इनाम घोषित कर रखा था। इसके विरुद्ध Jharkhand बिहार में कुल 100 कांड दर्ज हैं। ये सभी कांड नक्सल हत्या का प्रयास, हत्या, आगजनी व लूट से संबंधित धाराओं में दर्ज हैं। वहीं अजीत उरांव उर्फ चार्लिस उरांव उर्फ चालीस उर्फ तूफान यह माओवादियों का स्पेशल एरिया कमेटी सदस्य था। इस पर भी राज्य सरकार ने 25 लाख रुपए का इनाम घोषित कर रखा था। सीएम Hemant ने कहा, लोकतंत्र खतरे में, केंद्र की फूट डालो और राज करो की नीति चिंता का विषय है। Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने सोमवार को कहा है कि देश में लोकतंत्र खतरे में है और केंद्र की कथित फूट डालो और राज करो की नीति चिंता का विषय है। उन्होंने आरोप लगाया है कि केंद्र की गलत नीतियों के कारण लोकतंत्र और अर्थव्यवस्था दोनों ही चरमराने के कगार पर हैं। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से द्रमुक प्रायोजित All India Federation for Social Justice के पहले राष्ट्रीय सम्मेलन को संबोधित करते हुए सोरेन ने कहा है कि विपक्षी एकता एसटी, एससी, अल्पसंख्यकों, ओबीसी और महिलाओं के अधिकारों की रक्षा के लिए है। सीएम सोरेन ने कहा है कि देश ने आज़ादी के पचहत्तर साल पूरे कर लिए हैं और हम अभी भी सामाजिक न्याय के बारे में चिंतित हैं। ऐसे समय में जिसे अमृतकाल और विश्व गुरु कहा जा रहा है, हम सामाजिक न्याय की मांग कर रहे हैं। देश का लोकतंत्र खतरे में है।
दो या दो से अधिक पीडीएस दुकान से राशन उठा रहे हैं तो हो जाए सतर्क। वन इंडिया वन नेशन के तहत केंद्र सरकार ने देश भर के राशन कार्ड को एनआईसी सर्वर से जोड़ दिया है, जिसके बाद बड़ी संख्या में ऐसे लोगों के नाम सामने आ रहे हैं जो दो या दो से ज़्यादा जगह पर जन वितरण प्रणाली की दुकान से राशन का उठाव कर रहे हैं। ऐसे लोगों की अब खैर नहीं है, क्योंकि इनका नाम राशन लिस्ट से तो कटेगा ही, साथ में जुर्माना और सज़ा दोनों हो सकती है। बता दें, बोकारो जिले में ऐसे सत्रह हज़ार तीन सौ तैंतीस लोगों का पता चला है जो दो जगह से राशन का उठाव कर रहे हैं। कुछ ऐसे लोग भी हैं जो यहाँ रहते नहीं, लेकिन उनके नाम पर दूसरा व्यक्ति राशन का उठाव कर रहा है। अब खाद्य एवं आपूर्ति विभाग इन लोगों का राशन नाम कार्ड से हटाने में जुट गया है। पीटीआर के 50 वर्ष पूरे होने पर बेतला से अमृत महोत्सव का आगाज। पलामू टाइगर प्रोजेक्ट के 50 वर्ष पूरा होने पर गोल्डन जुबली पर वन, पर्यावरण और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा अमृत महोत्सव का आगाज कर दिया गया है। पीटीआर प्रबंधन के द्वारा अलग अलग दर्जनों विद्यालय के चयनित विद्यार्थियों को जंगल का सैर कराया गया। पलामू किला, कमलदह झील का भ्रमण कराने के साथ साथ इसके ऐतिहासिक महत्व को बताया गया। साथ ही पेंटिंग सहित अन्य प्रतियोगिताओं का भी आयोजन किया गया। बता दें, पीटीआर के डिप्टी डायरेक्टर प्रजेश कांत जेना के निर्देश पर आयोजित इस कार्यक्रम के दौरान बच्चों में काफ़ी उत्साह देखा गया। टीन प्लेट के विस्तार से एक हज़ार लोगों को मिलेगा प्रत्यक्ष रोजगार। Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने जमशेदपुर में थे। उन्होंने tin plate company of India limited परिसर में सीआरएम थ्री यूनिट का शिलान्यास किया। यहाँ सीएम ने कहा है कि टाटा स्टील इस प्रोजेक्ट में 2000 करोड़ रुपए से अधिक का निवेश करने जा रही है। इससे प्रत्यक्ष रूप से 1000 लोगों को रोजगार मिलेगा, अप्रत्यक्ष रूप से पाँच से सात हज़ार लोगों को रोजगार मिलेगा। जमशेदपुर में आयोजित इस विशेष कार्यक्रम में मुख्यमंत्री ने कहा है कि उनकी सरकार राज्य में उद्योगों के विकास में भरपूर मदद करेगी ताकि यहाँ के लोगों को रोजगार मिल सके, Jharkhand तरक्की की राह पर आगे बढ़ सके। टीन प्लेट की ओर से इस प्रोजेक्ट में बाईस सौ चौवन करोड़ रुपए का निवेश किया जाएगा। साठ चालीस के विरोध में मुख्यमंत्री आवास का घेराव करेंगे छात्र। राज्य की नई नियोजन नीति के खिलाफ छात्रों का आक्रोश थमने का नाम नहीं ले रहा है। डिजिटल आंदोलन और विधानसभा घेराव के बाद भी राज्य सरकार की ओर से नियोजन नीति से संबंधित किसी तरह की कोई नई घोषणा नहीं की गई। साठ चालीस वाली नियोजन नीति के खिलाफ और खतियान आधारित स्थानीय नियोजन नीति की मांग को लेकर अब छात्र मुख्यमंत्री आवास घेराव और संपूर्ण Jharkhand बंद करने जा रहे हैं। बता दें कि नई नियोजन नीति के विरोध में कई संगठन के छात्रों ने प्रेस वार्ता आयोजित की है। इस दौरान उन्होंने कहा है कि साठ चालीस हकमार नियोजन नीति के विरोध स्टूडेंट यूनियन पिछला तीन महीने के अंतराल लगातार कई आंदोलन को ऐतिहासिक सफल बना चुकी है, लेकिन अभी तक सरकार द्वारा हमारी मांगों पर ठोस निर्णय नहीं लेने के कारण आगामी 8 अप्रैल को मुख्यमंत्री आवास घेराव और 10 अप्रैल को संपूर्ण Jharkhand बंद करने का निर्णय लिया गया है।
धनबाद डीसी के घर के सामने सड़क पर बैठे बीएड के छात्र। विनोद बिहारी महतो कोयलांचल विश्वविद्यालय के बीएड सेमेस्टर दो के छात्रों ने पहले यूनिवर्सिटी में जमकर हंगामा किया और मेन गेट पर ताला जड़ दिया। हंगामे के बाद भी विश्वविद्यालय की ओर से संतोषप्रद जवाब न मिलने से नाराज छात्रों का हुजूम बेकरार बंद पहुँच गया और डीसी के घर के पास बीच सड़क पर बैठ गए। सिटी सेंटर से बेकार बाँध को जोड़ने वाली मुख्य सड़क पर सैकड़ों की संख्या में छात्र छात्राओं के बैठ जाने से सिटी सेंटर से बैंक मोड़ तक ट्रैफिक जाम हो गया। दोनों लेन ब्लॉक हो जाने से चार पाँच किलोमीटर तक गाड़ियों की लंबी लाइन लग गई। बीएड छात्र छात्राओं के आंदोलन में एनएसयूआई भी कूद गया। बता दें, एनएसयूआई के दर्जनों कार्यकर्ता बीएड छात्र छात्राओं के समर्थन के बीच सड़क पर बैठ गए। Jharkhand कांग्रेस 5 अप्रैल से करेगी जय भारत संकल्प यात्रा की शुरुआत। Ranchi कांग्रेस प्रदेश कार्यकर्ता में पार्टी के वरिष्ठ नेताओं की बैठक सोमवार को हुई, जिसमें केंद्र सरकार की नीतियों के विरोध में आंदोलन की रूपरेखा बनाई गई। इस दौरान जय भारत संकल्प यात्रा को लेकर तारीख तय कर दी गई है। बता दें, हिंडनबर्ग रिपोर्ट के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अडानी के संबंधों को लेकर लगातार आक्रामक रही कांग्रेस राहुल गांधी की सदस्यता खत्म करने, उनका बंगला खाली कराने के साथ साथ महँगाई और बेरोजगारी जैसे मुद्दे पर अब जनता के बीच जाएगी। चार अप्रैल को Ranchi में जहाँ शहीद चौक से राजभवन तक मशाल जुलूस निकाला जाएगा, वहीं पाँच अप्रैल से Jharkhand कांग्रेस के नेता मंत्री अपने प्रभारी कांग्रेस महासचिव अविनाश पांडे के साथ जय भारत संकल्प यात्रा पर निकल जाएँगे। गढ़वा के रमुना में रघुवर दास का स्वागत। पूर्व मुख्यमंत्री और भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रघुवर दास और विधायक भानु प्रताप शाही का सोमवार को रमुना में भाजपा कार्यकर्ताओं ने जोरदार स्वागत किया। रघुवर दास बिलासपुर में आयोजित चौपाल कार्यक्रम में भाग लेने जा रहे थे। बता दें, रमुना मंडल भाजपा अध्यक्ष बलजीत कुमार सोनी के नेतृत्व में रमुना में स्वागत किया गया। एड्स की रोकथाम के लिए लोगों को जागरूक करेगा जेसेक्स। Jharkhand राज्य एड्स नियंत्रण समिति के संयुक्त निदेशक द्वारा सोमवार को प्रखंड कार्यालय नामकुम का भ्रमण किया गया। इस दौरान पंचायती राज पदाधिकारी, बाल विकास परियोजना पदाधिकारी, प्रखंड परियोजना प्रबंधक, जेएसएलपीएस प्रखंड कार्यक्रम प्रबंधक, सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र एवं स्वैच्छिक जाँच परामर्श केंद्र नामकुम में पदस्थापित परामर्शी लैब टेक्नीशियन के साथ बैठक की गई। राष्ट्रीय एड्स नियंत्रण कार्यक्रम अंतर्गत एचआईवी की रोकथाम, जाँच, बचाव एवं चिकित्सक के बारे में समेकित कार्य संचालन पर चर्चा की गई। संबंधित पदाधिकारियों, कर्मियों द्वारा अपेक्षित सहयोग समिति को प्रदान करने की बात कही है। राज्यपाल ने टाना भक्तों की समस्याओं के समाधान का दिया निर्देश। Jharkhand के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने स्थानीय प्रशासन को टाना भक्तों की समस्याओं का तत्काल समाधान करने का निर्देश दिया है। राज्यपाल से सोमवार को टाना भगत संघ की केंद्रीय कमेटी लोहरदगा का शिष्टमंडल राजभवन में मिला। राज्यपाल को भूमि अतिक्रमण, भूमि का हस्तांतरण के साथ टाना भगत आवासीय विद्यालय की समस्याओं से अवगत कराया गया।
वहीं टाना भक्तों ने राज्यपाल को बताया कि लोहरदगा, सिमडेगा, खूंटी, गुमला, हजारीबाग और लातेहार जिले में निवास करने वाले टाना भगत, जिन्हें ताम्रपत्र मिल चुका है, उन्हें अब तक भूमि नहीं दी गई। टाना भगत दर दर की ठोकर खाने को विवश हैं। जिनकी खतियानी जमीन पूर्व से है, उसका भी अतिक्रमण किया जा रहा है। गांधी के सच्चे अनुयायी होने के बावजूद वे लोग कई समस्याओं से जूझ रहे हैं। Jharkhand की दयामणि बारला को मिला सम्मान। Jharkhand की पहली आदिवासी पत्रकार और आयरन लेडी के नाम से मशहूर दयामणि बारला को यूमास लोवेल्स 2023 ग्रिल स्कॉलर के लिए नामित किया गया। मैसाचुसेट्स लोवेल विश्वविद्यालय के एक अंग्रेजी प्रोफेसर ने इस बारे में कहा है कि लोवेल विश्वविद्यालय शांति अध्ययन के लिए 2023 यूनानी विद्वान के रूप में दयामणि बारला का स्वागत करने के लिए रोमांचित हैं। स्वदेशी पर्यावरण और लैंगिक न्याय के लिए उनका काम हम सभी को प्रेरित और एकजुट करता है। आपको बता दें कि दयामणि बारला ने जल विद्युत शक्ति और इस्पात संयंत्र परियोजनाओं का प्रस्ताव कराने वाले बहुराष्ट्रीय निगमों के खिलाफ राजनीतिक आंदोलन का नेतृत्व किया। साहेबगंज में हिंसा के बाद इंटरनेट सेवा ठप। Jharkhand के साहेबगंज में असामाजिक तत्वों द्वारा बजरंग बली की प्रतिमा खंडित करने के बाद भड़की हिंसा को शांत करने के लिए इंटरनेट सेवा बंद करा दी गई है। आरोपी को पकड़ने की मांग के साथ विश्व हिंदू परिषद के कार्यकर्ताओं ने तीन घंटे तक एनएच अस्सी को बंद रखा। लाठीचार्ज के बाद उन्हें हटाया गया। वहीं शहर में जमकर पथराव भी किया गया। एक धार्मिक स्थल को भी आग के हवाले कर दिया गया। उसमें मौजूद दो लोगों के साथ मारपीट की गई। हालांकि तनावपूर्ण बनी हुई स्थिति अब नियंत्रण में है। जिला प्रशासन की तरफ से भारी संख्या में सुरक्षा बलों को तैनात कर दिया गया है। Jharkhand बंद का आदिवासी सेंगेल ने किया समर्थन। पूर्व सांसद एवं आदिवासी सेंगेल अभियान के राष्ट्रीय अध्यक्ष साल खान मुर्मू ने कहा है कि Jharkhand सरकार अविलंब संविधान सम्मत नियोजन नीति लागू करे या प्रखंडवार नियोजन नीति लागू हो। उन्होंने कहा है कि टाल मटोल का रवैया और झुनझुना थमाने वाली कार्रवाई बंद हो। नियोजन नीति को साल खान ने गंभीर मुद्दा बताया है। उन्होंने कहा है कि 10 अप्रैल के दिन युवाओं ने Jharkhand बंद की घोषणा की है, जो Jharkhand के युवाओं के हित में है। साल खान ने कहा है कि आदिवासी सेंगेल अभियान इस बंद का समर्थन करेगा। साथ ही तमाम आदिवासी मूलवासी संगठनों से अपील करते हुए कहा है कि इस बंद को जनबंदी का स्वरूप देते हुए खुलकर समर्थन करे, अन्यथा Jharkhand प्रदेश निर्माण और Hemant सरकार के चलने का कोई औचित्य नहीं है। राज्य सड़क सुरक्षा परिषद की बैठक आज 4 अप्रैल को प्रस्तावित सड़क सुरक्षा परिषद की बैठक की अध्यक्षता खुद मुख्यमंत्री Hemant सोरेन करेंगे। परिवहन विभाग के अधिकारियों की ओर से पत्र जारी किया गया है, जिसमें कहा गया है कि 18 फरवरी 2021 को राज्य सड़क सुरक्षा परिषद की बैठक हुई थी। सड़क सुरक्षा से संबंधित अन्य बैठकों में लिए गए निर्णय को लागू करने की अनुमति दी जाए। यहाँ बता दें कि सीएम की अध्यक्षता में होने वाली बैठक सड़क दुर्घटना रोकने और लोगों को जागरूक करने पर चर्चा होगी। बैठक में विशेष तौर पर गोल्डन आवर पर रणनीति तय की जाएगी, चूँकि दुर्घटना के बाद का पहला घंटा नाजुक होता है। यदि उस वक्त की सही व सटीक इस्तेमाल किया जाए तो घायल की जान बचाई जा सकती है।
एनकाउंटर में मारा गया माओवादियों का टेक्निकल एक्सपर्ट अजीत। Jharkhand में पलामू चतरा सीमा पर पुलिस नक्सली एनकाउंटर में माओवादियों का टेक्निकल एक्सपर्ट अजीत मारा गया है। अजीत उर्फ चार्ली और गौतम पासवान संगठन के टेक्निकल एक्सपर्ट थे। अजीत माओवादियों के लिए इम्प्रोवाइजर मिसाइल विकसित कर रहा था। बता दें, सोमवार को सुरक्षा बलों के साथ हुई मुठभेड़ में मारा गया माओवादियों का टॉप कमांडर अजीत उर्फ चार्लिस और गौतम पासवान संगठन के टेक्निकल एक्सपर्ट थे। ये दोनों माओवादियों के लिए नई नई तकनीक को विकसित किया करते थे। अजीत उर्फ चार्लिस माओवादियों के लिए इम्प्रोवाइजर मिसाइल विकसित कर रहा था, जबकि Jharkhand बिहार सीमा पर इसी ने माओवादियों के लिए रॉकेट लॉन्च बनाया था। 11 अप्रैल को Jharkhand की जनता करेगी प्रोजेक्ट भवन का घेराव। भारतीय जनता पार्टी की Jharkhand इकाई ने ऐलान किया है कि 11 अप्रैल को प्रदेश की जनता राज्य सचिवालय का घेराव करेगी। सोमवार को हरमू स्थित प्रदेश भाजपा कार्यालय में आयोजित एक बैठक को संबोधित करते हुए प्रदेश अध्यक्ष राज्यसभा सांसद दीपक प्रकाश ने कहा है कि भाजपा ही एकमात्र ऐसी पार्टी है जिसके कार्यकर्ता संगठन विस्तार के साथ साथ आंदोलन भी कर सकते हैं। उन्होंने कहा है कि सभी कार्यकर्ता बूथ सशक्तिकरण अभियान को सफल बनाने में जुटे हैं। वहीं हम राज्य सरकार के खिलाफ सड़क से सदन तक जोरदार आंदोलन भी कर रहे हैं। एचईसी सबसे बुरे दौर से गुजर रही। एक वक्त पर मदर ऑफ ऑल इंडस्ट्री कही जाने वाली एचईसी आज अपने सबसे बुरे दौर से गुजर रही है। बता दें, आर्थिक संकट, नियमित वेतन और अपने भविष्य को लेकर चिंतित औसतन पाँच छः अभियंता हर महीने नौकरी छोड़ रहे हैं। वहीं विभिन्न विभागों के भी लगभग एक दर्जन अधिकारी व कर्मचारी नौकरी छोड़कर दूसरी कंपनियों में योगदान दे चुके हैं। एचईसी के अधिकारी ने बताया है कि वित्तीय वर्ष 22-23 में 50 से अधिक इंजीनियर व लगभग एक दर्जन अधिकारी व कर्मचारियों ने एचईसी से अलविदा कह दिया है। वहीं करीब 300 कर्मियों ने प्रबंधन से दूसरी कंपनी में आवेदन करने के लिए अनुमति मांगी है। एचईसी के एक अभियंता ने बताया है कि एचईसी में वेतन पुनरीक्षण कई वर्षों से लंबित है। दूसरी सुविधाएं भी धीरे धीरे बंद होती जा रही है। गुमला में मंदिर परिसर में बनी दुकान सील करने पहुंचा प्रशासन का विरोध। गुमला शहर के पुराने नगर पालिका के समीप स्थित मंदिर परिसर में बनी दुकान को सील करने पहुंचे नगर परिषद के पदाधिकारियों व पुलिस को लोगों के आक्रोश का सामना करना पड़ा। लोगों के विरोध प्रदर्शन के कारण दुकानों को बिना सील किए अधिकारी व पुलिस को वापस लौटना पड़ा। अंत में देर शाम को नगर परिषद कार्यालय में बैठक हुई, जिसमें निष्कर्ष निकाला कि महावीर मंदिर के कागजात को पंद्रह दिन के अंदर नगर परिषद में जमा किया जाए। इस पे स्पष्ट होगा कि मंदिर परिसर में बनी दुकानें मंदिर की है या फिर सरकारी जमीन पर दुकान बना दिया गया है। बता दें कि प्रशासन का तर्क है कि सरकारी जमीन पर दुकान बना दिया गया है।
पार्टी से निलंबित चल रहे विधायकों का निलंबन वापस करेगी कांग्रेस। कांग्रेस के निलंबित तीन विधायकों का निलंबन जल्द समाप्त होगा। नई दिल्ली में पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव के सी वेणुगोपाल से सोमवार को विधायक डॉक्टर इरफान अंसारी, राजेश कच्छप और नमन बिक्सल कोगाड़ी ने मुलाकात की। इस दौरान विधायकों को निर्देश दिया गया है कि वे पार्टी हित में कार्य करें। राज्यसभा सदस्य धीरज प्रसाद साहू ने विधायकों का निलंबन समाप्त करने को लेकर यह सार्थक पहल की है। तीनों विधायकों ने राष्ट्रीय महासचिव से मुलाकात करने से पहले राज्यसभा सदस्य धीरज प्रसाद साहू से मुलाकात की थी। उल्लेखनीय है कि कोलकाता में नकदी के साथ पकड़े जाने के बाद संगठन ने इन्हें निलंबित कर दिया था। अब इससे जुड़े मामले को न्यायालय ने निरस्त कर दिया है। बीजेपी को झटका देने की तैयारी में जेएमएम। सत्तारूढ़ झामुमो भाजपा को जोरदार झटका देने की तैयारी में है। आठ साल पहले पार्टी छोड़कर भाजपा में गए पूर्व मंत्री हेमलाल मुर्मू अब घर वापसी करेंगे। ग्यारह अप्रैल को साहेबगंज के भोगनाडीह में इसे लेकर एक कार्यक्रम का आयोजन किया गया है। कार्यक्रम में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की मौजूदगी में हेमलाल मुर्मू झामुमो में शामिल होंगे। इसे संताल परगना में झामुमो के खिलाफ माहौल बनाने की कवायद में जुटी भाजपा के लिए जोरदार झटका कहा जा रहा है। संथाल में झामुमो की दमदार मौजूदगी ने फिर से हेमलाल मुर्मू को वापस लौटने के लिए मजबूर कर दिया है। Jharkhand हाई कोर्ट ने सीएम को खनन लीज मामले में की सुनवाई। हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस संजय कुमार मिश्रा और जस्टिस आनंद सेन की खंडपीठ में सीएम हेमंत सोरेन और उनके करीबियों को खनन लीज आवंटित करने के खिलाफ दाखिल जनहित याचिका पर सोमवार को सुनवाई हुई। सुनवाई के बाद अदालत ने राज्य सरकार और ईडी को जवाब दाखिल करने का निर्देश दिया। मामले की अगली सुनवाई एक मई को होगी। इस संबंध में आरटीआई कार्यकर्ता और अधिवक्ता सुनील कुमार महतो ने याचिका दाखिल की है। याचिका में दावा किया गया है कि सीएम हेमंत सोरेन ने खनन मंत्री रहते हुए स्वयं और अपने रिश्तेदारों को खनन लीज दिया है। उन्होंने संवैधानिक पद का दुरुपयोग किया है। dumka तेजाब कांड में एसपी से मिलकर न्याय की गुहार। सरैया हाट के कोरदाहा गांव में शनिवार की रात जमीन विवाद में दंपति समेत बेटे और बेटी पर तेजाब डालने वालों को गिरफ्तारी के लिए पीड़ितों ने सोमवार को एसपी अंबर लकड़ा से आवास में मुलाकात कर आप बीती सुनाई। पीड़ितों ने थानेदार पर भी दबंगों के पक्ष में काम करने का आरोप लगाया। मामले की गंभीरता को देखते हुए एसपी ने तत्काल थानेदार को फोन कर सभी आरोपियों को जल्द से जल्द गिरफ्तार करने का निर्देश दिया। बता दें, आवास पर पीड़ित निरंजन यादव ने बताया है कि उनकी मुन्ना शाह से किसी तरह की कोई भी दुश्मनी नहीं है। दो महीने पहले अपनी जमीन पर उन्होंने झोपड़ी खड़ी की थी। उस समय मुन्ना ने तेजाब डालकर जिंदा जलाने की धमकी दी थी। अंतर्राज्यीय पशु तस्कर गिरोह के नौ आरोपी गिरफ्तार। मधुपुर से मवेशियों की अवैध तरीके से अंतरप्रांतीय तस्करी करने वाले एक गिरोह का पुलिस ने खुलासा किया है। पुलिस ने रविवार सुबह मवेशियों से लदे तीन वाहनों को जब्त किया, जिसमें गाय बछड़े सहित कुल उनसठ पशुओं को लादकर तस्करी के लिए ले जाया जा रहा था। पुलिस ने पशु तस्कर, चालक और वाहन मालिकों के खिलाफ एफआईआर दर्ज की है। वहीं नौ आरोपियों को गिरफ्तार भी किया गया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.